सारे विद्यार्थ श्रीयकाल आपाँ पिछले कुछ लेक्ट्रां तों सब्ग्रू टॉपी कर रहे हैं ते एदी आपाँ जो लास्ट लेक्ट्र थीर माँ प्रूव किती हैं सीगी हैं ओधे अकॉर्डिंग आपने कुल सब्ग्रूप दे तिन्र कंसेप्ट बाढ़ेंगे सीगें मैं सब्ग्रूप दियां तिन्र डेफिनिशन बाढ़ेंगें सीगें वो पाढ़ रहे हैं कि एच सब्ग्रूप ऑफ जीरी फास्ट डेफिनिशन आपा किती सीगी हो सी एच नॉन यहां पाँ कि पहले दो प्रॉपटी सेम ने चार दिया प्रॉप टी बायूजिंग त्योरम दो नहीं हैं कि चार प्रॉपटी ने चक्क करना दिबजाए सिर्फ दो प्रॉप्रणुई चेक कर लो वो प्रॉप पृप्रिटी तेनी वर्स वाली एज़रा हेगा अपने प्रॉपरिटी नी यागी एहे कलोजर प्रॉपरिटी नी कलोजर प्रॉपरिटी था A B ब्लांग्स टूँ एच्छा होंता है इस करके A प्रॉपरिटी नाम फोई नहीं है यह की कहा हैँ आपा B अहुंदा कि बेज जी आपँड़, दो-ठेजिवमा करनी हैं, याने, डिफिशन याद़, आपँड़ तिन्ने करनी आद़, तिन्ने रखनी आद़ आपणिये, एक खुद आप गुरुप होए, तासफ गुरुप कहांगे, दो प्रॉपटी आँ हो, तासफ गुरुप कहांगे, ए, बी न ने होण गिया पर यह जादा यूज करा गिया तो चो तिरुम कर दें आपा कि तुन हो समझा जूगा तो स्टेटमेंट पाद रहे हैं तुसी भी स्टेटमेंट देख लो प्रूव एट इंट्रसेक्शन अफ टू सब ग्रूप अफ ग्रूप अगेना सब ग्रूप अफ ग्रूप मतलब गिवन की अकांट यह तो स्टार्ट कर रहे हैं पाई लेट कर लेट एच एंड के दो लेड़े बी एनी सब ग्रूप्स ओफ ग्रूप अफ ग्रूप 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 कर देख जेड़ा इनना दोना दे इंटरसेक्शन होगी इस आलसो इवी पक्का आलसो सब ग्रूप ओफ जी इनना दोने इंटरसेक्शन देड़ी होगी ओवी पक्का जीदा सब ग्रूप गएगी एची शो करनी है अपने जो देखो उन्हें कातियां रखनी है अपने कि सब ग्रूप प्रूव कि में करना पहला लिख लेने के प्रूव करांगे अपने सब गुरू प्रूव करना है का अपका ने एक तैड़ा H intersection K या इनू non empty शो करना दुज़े काल H intersection K इनू subset of G शो करना तीसरी काल कोई दो element अपाँ A, B H intersection K लईए ता A, B, inverse V, H intersection K आवे for all वास्ते सारे वास्ते एक तैन गुर्णा जो आपने को होगी है फिर आपका कहांगे एक एक इंटरसेक्शन K हैगा और G दा सबसेट अप सब गुरूप अपका एक पहला भी लिए आसी का जी A नू आपका सब गुरूप आपका कहांगे पहला A non empty होवे A subset of B होवे ते A B inverse हमेशा A चाबे for all A B belongs to B A एक तिन प्रॉपटियां होगी है चो एठों देखे आपका डिसाइड कर दे होना है कि सबसेट की दा जीदा सबसेट हो गई ओदा ही अपका सब गुरूप कहांगे चो कर दें आपका चलो आपका तिन प्रॉप करनी है अले विचिक था non empty शोग करना है subset शोग करना है A हे पार्ट सौखा होगा अले question तक्रीबन अगे A B inverse of H intersection gauge लेना for all A B belongs to H intersection gauge एस हम्ज़ों के में आपकान गिवन है since H and K are subgroups of G देते हैं आपका हुँ सब गुरूप भी definition की हुँ दिया तिन definition किती है अपते हैं जी ला रहे हैं सब गुरूप का था H पका non empty होगा के भी पका non empty होगा and H पका subset of G होगा के भी पका subset of G होगा जी आते जीड़ा A B inverse उभी बिच्चा होगा सारा मतलब A B inverse belongs to H for all A B belongs to H ये बिच्चा होगी ये लिखने नहीं है कि आपकाने क्योंड लिखने बाके लगा देगा पता फिलाल था मैं सिर्फ आ लिखने है कल्ला कल्ला मतलब A part लिखने आपकाने फिर इतों A part प्रूब कार लगा होगे कल्ला कल्ला लिखने लगा होगे जी में लोड हैगी ये आपकानों तो देखो बाके लगा देगा पता H non-empty या K non-empty है and a subgroup ने therefore H and K are itself a group तेहां रखने डेफिनिशन तिनने याद करनी है तिनने रखवाई हैं subgroup दी है H ते K खुद आप group होणगे अब आप ये पाड़ते आ रहे है J H ते K खुद आप group ने तक कि group दे विचापन पता हैगा कि identity element पका exist करेगा मतलब जिड़ा E या है वो पका H चाओगा अथे E या वो पका K चाओगा क्यों क्यों कि यड़ा identity element हैगा जी ओ गुरूप दे विच पका होंगा हुन दुजी का लेह है चलो है ता मालिया कि group A H गुरूप पज़ा identity element पका होगा K गुरूप पज़ा identity element पका होगा A अपन कि थे confirm है कि दोने identity element सेम होंगे जिड़ा identity element H भी चार है ओह ही K चाओगा A कि मैं कहां गया पा क्योंकि H and K R इटसल्फ group A subgroup of G ने ज़नों ते आँ दे विच्छों पज़े ज़े इना दा identity element सेम है H ते जीदा ता K ते जीदा भी सेम है दिता है आपन ता H ते के विच्छ जो identity element आओगा ओहो सेम ही आओगा एक अलना निके निक जलना ते यहां रखनी है क्योंकि एदा मालना है चलो H ते कि यह दोने group ने गुरूपचे आपा question पते बहुत किते ने पीछे काफी question किते हैं कि ने ओदे विच्छ identity element कड़े आता है गासी पर आई निसी कि हरे एक question वास्ते identity element सेम आया यह मतलब एक compulsion ने कि हरे गुरूपदे विच्छ identity element सेम हुगा गुरे क्यों सेम ले रहे हैं आपा एक्छे सेम ताह ले रहे हैं because H ते के दोने echo group ने सब group ने इस करके आपा identity element दोना सेम ले हुंत हुंते हैं आदे विच्छोवे जड़ा intersection हुंदा ओ की हुंदा जिमें आप एक्जाम्पल ले रही है A मालो हैगा 1, 2, 3 B हैगा 2, 3, 4 तो एड़ा A intersection B है ओ की होगा इनना विच्छ common element common element की ने 2 थे 3 intersection हुंदा हुंता है common element हुंदे हैं गिने अच विच्छ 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 element सारे के लिए विच आणगे intersection दे विच हुँ एता गल confirm होगी कि H intersection दे विच एक element आई रही है बाकी पता नहीं हो कि ने होंगी एक ता हैगा मतलब जड़ा H intersection की हैगा वो हो पका confirm होगया आपड़ों कि ये खाली नहीं है नॉन एम्टी है जे ता खाली होंदा है चो कुछ नहीं होना सी परिदक आपपा शोप हरता है कि ये आ रहे है जे ये आ रहे हैगा ता आपपा कैसा आदे है कि intersection एक खाली नहीं है ये पहला पार्ट आ गया होन दुज्जा पार्ट को परिदक अब ये देखोई आलसो जी में होने इत्थे लोड इत्थे पाला ने जी में इत्थे नहीं पाया ऐसी H subset of G, K subset of G, ऐसी लोड नहीं है किसी की जित्थे लोड आप उत्थे पालांगे H subset of G ये के subset of G एक क्यों होँआ सिद्धिली दो because because H वी सबग्रूप ओफ G होते K वी सबग्रूप ओफ G सबग्रूप ने सबग्रूप sub gén포 भी होंदा रहे जा इधा मतलब कि होंदा कि H दे औलेमेंट سारे G ईा रेने इधा मतलब हुँदा कि के दे औलेमेंट सारे G वी चा रेने आपने आची शो कर दी है कि आपका कह सकते हैं जे H दे अलिमेंट सारे G विच ने K दे अलिमेंट सारे G विच ने तरड़ा H intersection K होगा ओदे अलिमेंट भी पक्का G चाउनगे ये देखो H दे अलिमेंट सारे G विच ने K दे अलिमेंट सारे G विच ने एरे विचे element केड़े होंगे common element common element केड़े जी जिड़े H विच भी होंगे आते K विच भी होंगे common element पाने आपका है जिए H दे सारे आते K दे सारे G विच आ रहे हैं должно be common element इने रे विच होगे पका G ची होंगे यथा हो क्यातों माँगे है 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 14 haya जी भीच होगो, हुँन तीज्या करना आपकाने, A, B आपका H intersection K चो स्पोस करना, अधे A, B inverse नों आपका H intersection K दे भीच लेकी आओना, चो लेटर कालने आपका लेटर, A, B belongs to H intersection K, A, B आपका H intersection K दे भीच लेखी, तो यह आपका पहुंचना किते हैं, आपका इसे पहुंचना जी, A, B inverse belongs to H intersection, A, B inverse belongs to H intersection K, A, B inverse belongs to H intersection K च लेखी आओना, ओ लेकी आपके आरे हैं, देखो, A, B, H intersection K च आरे हैं, अधे लगी हो गया, intersection K element हो ने, common element, J, एहे दोने element आपका intersection च दे स्पोस किते हैंने, एधा meaning यह हो गया, कि एहे दोने element H विच भी होंगे, लिड़े H विच भी होन आते K विच भी होन जे एहे element A ते B H intersection K दे विच आ रहे ने इसा मतलब बन गया कि एहे H विच भी है K विच भी है ताहीं करके एहे H intersection K जाए ने ये तो कैसे ने फिर आपा A B belongs to H ते A B belongs to K दोना विच ने हुँ देखो ते हानर की आप तो कैसे ने जे A B H विच ने ता A B inverse पका H विच भी होगा क्यों because जिड़ा H हैगा ओह सब ग्रूप आप जी है सब ग्रूप विच की हुदा हुदा जे कोई दो element H ने मनना गे ता A B inverse H विच भी होगा ये होगा पका अते A B जे K विच आ रहे हैगा ता A B inverse भी पका K विच भी होगा because जड़ा K हैगा ओवी सब ग्रूप आप जी है उन एहे element देखो सेम A into B inverse A into B inverse एहे एको element H विच भी आ रहे है ते K विच भी आ रहे है मतरए common element होगा दुना विच भी चारे है A वाला element दोहां देख भी चारे है जी दोहां विच भी चारे हैगा फिर आपका कहा सग़े है कि A हे पका intersection देखे भी आओगा because जड़ा element दोहां देखे होगे ओ intersection देखे पका होगे therefore आपका कहा सब ग्रूप कि दा शो किता है एच इंटर्सेक्शन के नूँ शो किता शबसट ऑफ जी पांड जी बढ़ दो घुन एपाने शो करना जो बस स्टेप बाए श्टेप टिया आना पर यह आपिस टैप बढ़िया जो कि उन्हें शो किता अपने जड़ा इंटर्सेक्शन है गाज दो चाप्ग बारे देखना आपने वो कर दें मतलब जे दो साब गुरुप ने कि उन्ना दी यूनियन साब गुरुप होएगी एहे गाल आपने देखने हैं एक स्टेटमेंट हैगी और देखलो सी जड़ा यूनियन हैगा जी दो साब गुरुप ने कैसे साब गुरुप होगा मतलब जे को इचे अपने प्रुप करना होवे कि दो साब गुरुप ने यूनियन साब गुरुप हैगा तो जन्न प्रूब करांगे जे गल्ट करना हुए ता आप एक्जाम्पल लवाँगे ओक कोस्टन करना लगी है आप तिरो मांगुई हैं काफी इंपारण हो देख लो Union of any two subgroups of a group is not necessarily a subgroup of a group Union बारे तो देख लो Union हुंदा की है गाजी जिमें a दिता है आपानो 1,2,3 b हैगा अपने को लो 2,3,4 तो Union हुंदा है गा सारे a देवी element सारे पाने है b देवी सारे पाने है common element इक और ही पाना है मतलब पहला 1,2,3 a दे element पाने सारे a दे पाने है या दे बी दे पाने है टू नी पाना है गा टू आ चुक है गाजी पाने है common element इक और ही पाने है थ्री नी पाना आ चुक है जी फोर a अपने को Union हुगा जी a जुने दी उन्दित्ता की है आपने प्रूब की करना अपने j h अते k दो सबग्रूप ने जी दे सबग्रूप ऑफ जी ने ता जिड़ा Union हुगा जी उन्हों आपना पकानी कैसा दे कि ये सबग्रूप हुगा अपने तो गल्त करना आपने तो गल्त करना वास्ते आप एक्जाम्पल ले रहे हैं एक्जाम्पल ना प्रूप करांगे कि दो सबग्रूप ने उन्हा दी यूनियन एह सबग्रूप नहीं होगी तो एक्जाम्पल नहीं लग गया है मैं थोड़ दसना बाकि उसी आप परूप कर लियो तो एह तो आपने पता कि इस तो एक्जाम्पल शुरू कर रहे हैं सेट आफ इंटीजर्स के डिए हुदने एक्जाम्पल शुरू कराने माइनस थ्री सौन चली या रहे है माइनस टू माइनस वान जीरो वान टू त्री अप टू सौन ये चली या इंटीजर्स नो टू ना मट्टी पे करता जी तू जेट इस सारे इंटीजर्स नो अब हाँ तू ना मट्टी पे करता यह बंजेगा माइनस 6 माइनस 4 माइनस 2 0 2 4 6 इना सारे न सेहते हैं यहां देवे छोवे अपन यह 2 ना मल्टिपला किता integers नो इनों कहने हैंगे हैं यह सारे की बना इने अपने multiples of multiples of 2 बना इने सारे यह 2 ने multiples ने चलो इतना पास अगने हैं अपा फिर 3 Z ले आ इनों प्रूव करना कि यह साब ग्रूप होगा यह प्रूव कर चुकी हैं पहला ही अपा ग्रूप चैप्टर देविच तुसी आप प्रूव कर लिए लिए 3 Z जिड़ा हैगा यह 3 ना मल्टिपला करने ने माइनस 9 माइनस 6 3 ना मल्टिपला की था माइनस 3 0 3 6 9 पहला कम A शो करना कि 2 Z कॉमा 3 Z R सब ग्रूप अफ जड़ A ची शो कर लिए यह थोटा होवर का अप पी कर लिए शो जी A शो करना कि मैं हिंट दे रहे हैं सब ग्रूप की में होणगे पहला Non-Empty शो करना बीच होगा माइनस 4 भी होगा माइनस 2 सारे विच्च होगे अगे इस तो बाद इनों आपका अने उन डेफिन छे से तिन ने कितनी आने non-empty show हो गया, subset show हो गया जातना खुद आप गृरूप show करिए जाहां closer property जाहां closer property लादी है जाहां A B new उनिवर्स है property लादी है जड़ी मर्जी लादो थोड़ी मर्जी है वैसे रहे विचे खुद आप गुर्प शो कार लो जा सेकेंड प्रपी लाड़ो जी मत ओसर प्रॉपप्री शो कर दो तीन वरसाह प्रॉपटी शो कर दो उ करना लगे हैं पिछे कोश्टन गिता है आप अचा मुल्टीपल ऐफ मसी का उत देख लिया मैं थुस्य नो भूद आप ग५प शोग कारनों तो प्रॉपटी नावा ओगेंगे जी बाकी लाके देखने हो जेड़ी ए-बी नवसर आप एक प्रॉपटी कही है जे एक प्रॉपटी हो वे 23 अपर भूप हो गए इस करके जादा खुद आप ग्रुप शो कर लो फास्ट बाड़ी डेफिनेशन किती है जाँ प्लोज़ प्रॉपर्टी शो कर दो वो हते एस्सोसेटी प्रॉपर्टी शो कर दो जेड़ा अपने चो उपरेशन लेया है जी ओ अडिशन उपरेशन है एक गलते हां रखने हैं अंटर अडिशन इगल कर रहे हैं अंटर अडिशन मतलब ए प्लस बी हो गए चो उपरेशन चो एक कम तो हटा अपना है जी तुसी एनों ते एनों दोनां सब गुरूप शो कर दियो सब गुरूप मतलब लगी नॉन एप्टी शो करता सबसेट शो करता ते खुद आप गुरूप शो कर दोने ए दोनां खुद आप गुरूप शो कर दियो अंटर अपरेशन अडिशन है चो ए दो सब गुरूप ने जी एव नव टू जेट यूनियन त्री जेट यूने लिए अपर नहीं यूने विच की ऐलिमेंट होन गई इस सारे पौने हैं जो रपीट का दो नहीं पौना है जो मैं तो शुरू करा ना बहला माइनस इक्स आ गया फिर माइनस फूर आ गया माइनस त्री भी पौना विच माइनस टू पौना सारे लिमेंट ले रहे हैं जीरो आ गया फिर टू आ होगा थ्री आ होगा फोर आ होगा सिक्स दोहां विच आ एकवरी पौना आप पौने बाकी सोण कार ले ये तो देखके लागे भी रहा होगा कि टू जेड यूनियन ट्री जेड चकेड़े लिमेंट आ रहे हैं एक टू दे मल्टिपल ने सारे एक त्री दे मल्टिपल ने इस सारे कठे किते हैं टू दे मल्टिपल आ रहे हैं चे त्री दे मल्टिपल आ रहे हैं गौना देखो इनों को शो करना है ki, साब गुरूप नहीं है चोलो, आपा ले रहे हैं फिर जे डाद टू हैगा देखो, टू टे थ्री एहे दोने इरे विचारने जुनियन चारन देखो टू, जुनियन 3-जार तू जुनियन 3-जाट दे हो तू भी आ रहा देखो, थ्री भी आ रहा देखो, अंडर उप्रेशन का रहा है अडीशन है, देखो, ज़र टू प्लस थ्री आ, एक इना बढ़ूगा, फाइव, की थाटे सा उना फाइवरी भी छोगए दी, इने विच है की या, एक टू दे मल्टिपल ने, एक थ्री दे मल् बन गया, की फाइव, तू दा मल्टिपला, नहीं, की फाइव, थ्री दा मल्टिपला, नहीं, इरे विच कले टू थ्री दे मल्टिपला आ रहे हैं, ना फाइव, तू दा मल्टिपला, ना थ्री दा मल्टिपला, मतलब इरे विच नहीं होगा, यहे, यहे सैट विच नहीं ह तक की मतलब बन गया Closer property है इस satisfy नहीं हो रही जे खुद आप group होगा ताहीं सब ग्रूप अहां गया जे closer property satisfy नहीं कर रही है ताँ खुद आप group नहीं होगा therefore जे खुद आप group नहीं होगा ताप सब ग्रूप नहीं कहसे रही therefore 2z union 3z is not subgroup of जेट एहे subgroup नहीं होगा तेही अप पशो करना से काफी important आजी है मग गेठीरों करनी है पैस तो बहुत union आप सब ग्रूप नहीं आ सकते हैंगे जे औरे विचे आप एक condition हो लगा दिये statement देखो की हैंगे the union of two subgroups of a group is a group is a subgroup if and only if one is contained in other मत्रव की खल बनी statement समद्धिया पहला भी प्रूफ करांगे अपका let कार लिया h and k b any two subgroups of group g यह दो subgroup नहीं है g दे we are to prove that उना अपका प्रूफ करना प्लस statement समझने दे आना ले we are to prove that h union k is subgroup of g if and only if उने word पाया एक जी उने पाया है गा sentence पाया एक one is contained एक sentence पाया one is contained in other content ना मतलब उन्दा की विच्चा रहे है मतलब जब आपका कहिए a is contained in b इसा मतलब बन गया की a जड़ है गा वो b दे विच्चा रहे है contained in the which which मतलब की subset contained in the subset a कहांगे आपका a is subset of b एदा कहलो चाहे a is contained in b एदा कहलो वो दुने गला सेमीन है उन्हें थे प्रू करना पाने की we are to prove that h in k subgroup of g if and only if one is contained in other एक दुझे विच्चा वे मतलब जाह था h k विच्चा वे मतलब h subset of k हो भे जाह k subset of h हो भे जाह k subset of h हो भे एक आपके one is contained in other जाह h k which contained है जाह k h which contained है तो दुना करना लों गला कनफर्म हो गया कि one is contained in other उन्हें का लादी कि जीड़ा h union k हैगा पिच्चे जीड़ा पथिरूम किती है गिए नमेरिकल किता ओरे विच्च आपा h union k नो शो किता कि ये पक्का सब गुरूप necessarily confirm नहीं हैगा कि सब गुरूप होगा मतलब नहीं योसा होगा औरे वात आपा example देगे गल्द किता कि सब गुरूप नहीं होगा पर जे आपा आहा condition लगा दिया नाड मतलब एस सब गुरूप बढ़ेगा जे h subset of k होगे जहां k subset of h फिर एस सब गुरूप आजएगा जे आप निच्च ना होगे दो सब गुरूप ने उन्हा यूनिन आपा सब गुरूप पका नहीं कहा सब गुरूप नहीं है पर जे एक condition ला दिया आप नाड पे पका सब गुरूप होगे नाड़ेच इफ और उनली फ आगया उसी गल्ब बढ़ेगे जी पहला सब गुरूप मना के अपा उससे बात H सबसेट अफ के शोव कराँगे जहां के अफ सेट अफ कराँगे फेर एक पार्ट ने विच आप आखा मन के आप गुरूप कराँगे एक फूरान के ले ऐगे लिच गता होग षरी फेरे बच्इब होगे एतों तो ंताइस स्टार्ट कर लिए आपे इस तो के कॉंटिन्यू करांगे यह एक कंसेट्स समझना पाणे ओ की हैगा जी परद लिख लिए अपा प्रूव की करना दे करना की यह पहला अपा करना लगिया ओनली इफ पार्ट only found which की होंदा जो पहला आगया हो गीवन एता ए दोने टा उपपर इने statement ए दोने एता given ही land इना पण ए इस statement दे उपपर नहीं ए फरन ओंड फिर विच पाया है कि पहला नों सब गूम मननागे फिर आशो कराँगे इनूं मननकि आशो कराँगे एह उपर गिवन है, उपर मतलब यह दोहां विच गिवन होगी, मतलब we are given that आपन गिवन है h, k subgroup of g and h union k is subgroup of g लिटा है यह आपन we are to prove that we are to prove that आपने प्रूव करना हैगा k h subset of k होगा जहां k subset of h होगा science यह आना पाने है subgroup आस्ते, less than equal to वन्गों पाने हैं यह subgroup होगास्ते यह c पागे पाना है subset आस्ते चो आज ही प्रूव करना है h is use करना हैगा आपने contradiction method उन contradiction method कीवे होंदा हैगा जह मालो contradiction method है कीवे है जेडी ची आपने प्रूव करनी होंदी है पहला भी concept किता है contradiction method दा जहां ते आ रखे जेडी ची प्रूव करनी होंदी है contradiction method दे विच्च उस तो उल्टा मनना होंदा मतलब मालो x equal to 2 आपने प्रूव करना यह प्रूव करना है मालो फिर contradiction method दे विच्च की होंदा होंदा की जेडी चीज आपने प्रूव करनी है ओ तो उल्टा मालो not equal to ए तो उल्टा मान के कैद वो कि यह not possible ए मान के शो काता है possible नहीं है गए possible मतलब की गल्थ हो गया यह चीज आई नहीं साथी जे गल्थ हो गया मतलब की यह जे गल्थ मन्ने अताहीं गल्थ हो गया इस करके फिर x not equal to नहीं होगा फिर x equal to चुरू एक देखांगे अपड़ एहे कर लिए कोशन फिर लगज को बता की की में करना हो था पहला स्टेप एहे है की contradiction method दे विच आप आने जो चीज प्रूव करनी होंदी है की यह ओ तो उल्टा स्पोस करना हो था उन एरे विच मेंड गल एही है की उल्टे दा आप आपकी कहा रहे हैं अपका उल्टा की स्पोस करना हो था उल्टा देखो उन आहाँ चीज आपका ने प्रूव करनी है ए तो उल्टा की स्पोस करना है मतलब उल्टे दा आपकी मेंड दा की में कहा रहे हैं की उल्टा स्पोस करो इस तो फिर नों गल्त कर दो फिर आ आज होगा जो पहला का सेप्ट है कि उल्टा आपका की में स्पोस करना हूँ जि मैं equal to वास आपका not equal to क्यों मनने है उल्टा not equal to क्यों होगा जिए greater लगांगे ना उल्टा की होगा कि lesser मनना गया आपका उल्टा नहीं जिड़ा मैं आपका word यूज कर रहे हैं उल्टा word यूज कर रहे हैं मज़रों की हैगा पहला तुसी overall case मनने ने जो ची प्रूव करनी है न उदे overall case मननने है overall case इस सम्झे रहे होते हैं आणवार जी यही concept काफी important है रहे विच एक त्यूर्ण तावी important है रहे विच concept काफी है आणगे जी में यह ले रहे सी अपका इस overall case मनने आणए है पर ना उल्टा कितना स्कोर्ज करना हो दास रहे हैं overall case मनने आणए है पर ना x greater than 2 number two तो बड़े होन गे win, horse case ही पासा द customize number two तो छोटे भी हो सा दने ते number two तो ब्राबर भी उसा दने overall case बासा हीने तो यही number लोंगे जा two तो बड़ा होगा जा छोटा होगा जा ब्राबर होगा, इस तो लावा होगी case ने परना है आप प्रूख करने ना प्रूख करने हैं तब कॉंटरडिक्शन मेथ देप पर तो उल्टा बना कि उल्टा की है कि ओवराल केसे विच्छों ए छाड़ दो वो कॉंटरडिक्शन मेथड़ दो देश एच इस पोस करनी है कि X less than or equal to 2 है एस पोस करनी है एनुस पोस करके एक एदो कि नौट पॉसिबल है नौट पॉसिबल ना मतलब की हो गया कि ए नहीं हो सकता ना लेस हो सकता ना equal to हो सकता पिछे की जागए फिर पका ही होगा X greater than 2 होगा तो होर देखो ते आनवा के करांगे अपा पहला overall case यह हो लो overall case की तब ना ले total case ना ले हुआ है जी मैं आसी इस तो overall case की बन के कोई number जा 2 दे ब्रापर होगा जा 2 दे ब्रापर नहीं होगा कोई होर case बन दा इस तोलाब है कोई भी आपा number suppose करिये जा 2 होगा जा not equal to होगा एह उग्राड केस बनेगे जे ऐहें उग्राड केस बनेगे एहें प्रूव करना आप ए तो उल्टा स्पोस करूँ उल्टा मस लगे छाड़े दो आची सपोस पराइए आची स्पोस करके दो गलत कराइए चुँझे ए तक हम सभा लग रहा होगा मैं ताइस गल उपजा जोर ला रहे हैं कि उरे ओवराल केस की बन गए एक गल काफी पॉर्ण रटगी उरे ओवराल केस की बन गए तो देखो जी जी मैं आपा कह दिये कि ह सबसेट आफ के है कोई दो सेट तो हानू गिवन ने ह दे केस की बन साथ है जा ह सबसेट आफ के हूँगा मतलब ह दे अलिमेंट सारे केश आणगी हाथे केश सारे केस बन साथ है कोई भी दो सेट लेड़ो ह दे अलिमेंट सारे केश बन साथ होणगी जा केश सारे हैश बन साथ होणगी पर, and, but, के दे अलिमेंट एच चाहे अगा, ए भी हो साथा केस, ए भी ता हो साथा की, ह दे अलिमेंट के विच आजन अते, के दे अलिमेंट सा, ह विच नाान सारे, सारे नाान, होर की हो साथा जी, ह UM कोई भी दो सेट बनना होंगे, ओवराँ चार कमिया यह जहा होंगे यहूंगे यह नहीं होंगे यह नहीं होंगे यह नहीं हूंगे ओवराल ह एक चार केस को आते हैं कि अवरल केस कि उन्हों हॉन्हारे कांट्रिक्शन मैप्रिश के हो दा है गां, पहला ऑफिर ज्ड़ा केस हैं, नगे hansब करना हो लुद थो उल्टाइस्पोस करना हो था मतल owन्हों छाटके आई लूटे च्रटना पहरे विचे लुचे उल्टा आपvyस्पोस करना उन्हें डग होगी था उल्टाesso क्रवन रही होगी कि ये ता और प्या है ये बिच एंड एंड ने ते एक केस की में छटांगे अब पहरे बिच्छों इनों समझा नवास थे एक गल होड़ समझा उनी है रे बिच्छ ओगाल है कि ये और बारे एक काफी कंसेप्ट थे पिछले आउन गे जी जिड़े काम कार रहे हैं आपा सारे पिछले शोटी लादे कंसेप्ट नहीं है पर दसना जूरी है कि तुम जे पता चंगी काला जे नहीं पता हैगा ता उन्तियां रखना और जे अपा कहिए ह सबसेट आफ के और के सबसेट आफ एच इदना पाया और चलो जिड़े था पता ही है अपा और कहने है गया जान चलो पहले एंड पढ़ लें एंड की हुँदा आते हे मतलब की एवी पका होगा एच दे इलिमेन्ट सारे के भी चांड़गे एऍड के दे इलिमेन्ट सारे ही अच बी चांड़गे subset of kay kay subset of ayysh होगा पका and मतलभ होंथा कि दोने कलना होण ये आवी होगा आवी होगा हम और देखू ये फड़िया होगा और विच तुसे एतना पड़िया होना और उन्दा जान जान धाप आब की हैगा जान धा मतलभ जानता a subset of के होगा, जां के सबसुड़ वेच होगा जड़ी चीज़ सी पड़ी होगी वो इतना पड़ी होनी जाता आ होगा जां आ होगा, इक चीज़ होगे ना विच्छों, इक चीज़ होगे यह पड़ा है अपा है, आज जां परे पर यह हमेशा नहीं हुदा कि जाँ चिक ची होंदी है एक गाल समझा उनी है जिड़ा और तोनोते आंदे वे छोगा और गरने अपा जाँ जाँगी होंदा जाता आ होगा एच देरिमेंट सारे के वे छोणगे जाँ के देरिमेंट सारे एच वे छोणगे इकोगल होगी, जहाँ होगी, जहाँ होगी पर एद्दा हमेशा नहीं होदा है गा इनों समझना वास थे एक्जामपल लखा रहे हैं दो जी एक्जामपल मैं दो स्टेटिस संटेंस लिख रहे हैं गा तो देखके समझा जूगा A pencil Is given There will be given A pencil Will be Given To a Student A pencil It is not a problem, a pencil or pen A pencil or pen Will be given To a student Who Got Who will get Who will get Highest Marks In math इक्जामपल संटेंस एहे हैं यही हैं यही हैं आप रापका लिनें इक संटेंस हो रहा है A pencil A pencil Will be given To a student Who Will get Highest marks Highest marks Highest marks In Mass Or Physics Six 1 1 A Or 1 A 2 आपास संदेंस ने फिर संजा जू गाई इस Pencil थी आपर पंजाबी कावधें पर संजा जू कुछ की मतरब की हैं अब एक पैंसर मिलूगी जहां पहने मिलूगा कीनों मिलूगा जी उस बच्चे नो मिलेगा जिरे मैं दे विच्छों हाईयस माकस राणगे कोई टेस्ट होया और विच्छों हाईयस माकस राणगे उनों पैंसर जहां पहने मिलूगा तो देखो यह थे कह रहे हैं आपा जहाँ पैंसल मिलेगी जहाँ पैंसल मिलेगी जहाँ पैंसल मिलेगी एक बच्चे दे मालो किसे बच्चे दे कोई बच्चा ओधे मैं फिर चो हाईस्ट मार्स आगे उन्हों की दमागे अपा पैंसल दमागे जहाँ पैंसल दमागे जहाँ पैंसल दम फाले बल्ड हूँगा कोई चीच और फेंसल हुगी और मदलब की जहां पैंसल दमाँगे जहां पैन तो दुनाहां पनल मिन्न की एक है है इते करने का पैंसल दमाँगे अपका किस बच्छे Is? जिस बच्छे में थे विच हाई स्रुमाक्स उच्छा गए जाँ फिड़क्स में विच्छा हागी मतलब किसे पचले मैक्स हाईSch उच्छा उ đấy हागी उने पैंसल दे है यह पर सो फिलिक्स हुआ तैो रटीजे मिलेंगी जा टूरा फिलिक्स अभी हो रहाख छो भी हए ऐस मांग सी तांक आप फीर्क्स gang पर आगे मतलब उनुप पैंसल डमागे एंडिंग किसे एक चो आगे इदा नहीं कहांगे इसले किसे एक विचो कहा जिए बच्चे दुना विच्छो हाइस मार्ग सा आगे ताँ उनुप पैंसल आपा दमागे मतलब कि एज मैठ एंड फिरिकसाला के सेरे विच हैगा इस और मतलब जिस बच्चे दे मैठ एंड फिरिकस दोना विच्चों बोथ विच्चों नंबर हाइस्ट आगे उनुप पैंसल दमागे ताँ और जिड़े होंदे ने दो परकार दे होंदे दो परकार दे मतलब एक विच बोथ वाला केस एक्सक्लूड होंदा आप बोथ वाला केस एक्सक्लूड होंदा इक और हुझंदा हैगा जित बोथ वाला केस आपां इंकलूड करदे हैं और दो Пरकार दें थे ए इसारा कम पहलाय आचुकिया जी प्लैसर वां दे विचज़ लॉजिक चैक्टर हुझदा सी औरे विच्छा है सारा कम एहे और विच बोथ वाला केस लेना अपणे मतलब कि जिनना बच्चेयां दे दोना विच्चों आई-एस माक्स आगे उनूं पैंसल दमां गया जिस और विच बोथ वाला केस नहीं लेना उनूं कहने हैं गें आप आप आएक्स्क्लूजिव और exclusive और exclusive word exclude दो बने है exclude मतलब कि छटना हो जो जी चो बहुँत है कैशा आप लेना लेना होँदा including इन्हों कहने है inclusive और तो और दो परकार दे हुदे inclusive आते exclusive दोपरकार दे और हुदे ऊपके तोड़ा जा होर का अंचा इने बारहि पुर्स अमझा लेगा इंदी के गरलाने जब बैसी कमसेप नेजने अपर आपा जारा गौर नहीं कर दे है जी मिया देखो दिशिता स्ने मिद्फित लिया एक जेडा काम आपा यूज कर दे आ आ रहे हैं जेडा काम आपा यूज कर दे आ रहे हैं Okay, we have a, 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 जिननें भी numerical कर दें हैं अमले algebra दे विच, जब छोटी के लासा है विच, एद्धा इस situation आपने खुल आ जा जाती है, इन्हों कहने होने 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 होन, x-1 एकुल दो जीरो, और, x-2 एकुल दो, स्रेथों कहने होने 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 होने, x-1 और x- एहे वाला और की या exclusive और के inclusive होगी और के आउंप पाया है फोड़ दाजिन ना जी कि मैं सीगा दो नम्बरा दी product 0 ता होगी दो नम्बरा दी product 0 ता होगी जे दोना विच्चों कोई 1-0 होगी जाँ A-0 होगी जाँ A-0 होगी जे दोना विच्चों कोई 1-0 हैगा तो ने product 0 होगी उनको उसने बांदा हैगा जे A-0 होगी ताम भी 0 होगा है जे A-0 होगी A-0 जो मर्जी होगी 0 इंटो किता अब 0 आएगा जे दोने 0 होगी 0 इंटो 0 होगी मतलब की इस और विच्च इस और नो आपकी कहांगी कि बोध वाला केस लेना कि दोने 0 होगी कि 0 आँसर नहीं आऊगा आऊगा 0 आँसर पर इगाल देखनी है यह दे भी समझना आते हैं कि A-R की हैगा कि A-R inclusive होगी inclusive मतलब की दोने आपकी एस लेना आपकाने कि exclusive होगी exclusive कि दोने आपकी एस आपका लेया जे दोने कठे 1-8-0 नहीं हो सागदे हैंगी फिर आपका कहांगी और नो exclusive दोने नहीं 0 हो सागदे पर इदमाच अगा लारी होगी कि 0 इंटो 0 किता 0 यह आँगो दोने कठे 0 आपकाने पर नहीं जड़ा यह वाला आओ रहा यह exclusive और एक्सक्लूजिव और एक्सक्लूजिव एह गल सारी हैं ते आना सम्मूने बाड़ी है exclusive और क्यों है फिर एक गल तो मैं गलत कही है ना कि दोने 0 हो ना तो 0 पका होगा तो यह मैं बोधरा केस क्यों छड़ता आपारे रहे विच विकाज तो दोने कठे 0 कारणी सादे रहे विच एना दोना तो यह कठे 0 नहीं कार सा जिना भाई जोर लाड़ एज 0 के लिए पर होगा वान उपर एज 0 के लिए पर होगा 2 उपर तो यह दोनों कट्थे जिरो कारणी साधी है जाना आज जिरो बनूगा जाना आज जिरो बनूगा दोने एकट्थे जिरो बाणी साधी है देख लो एक जिरो कदो बनेगा वान उपर एक जिरो कदो बनेगा टू उपर कि दोने कट्थे जिरो कार साधी हो कोई एक जेही value है कि नि दोना जो पारके दोना जो जीरो करते हो फ़िए नहीं एक जीरो नहीं हो सारे इस case दे विच इस case ते नहीं zero हो सारे थे थे आपां बोथ वाला case चाड़ता तो ए और की या exclusive और एक गाल सारे समझने ना लिए मैं यहांने इंक्लूजिव और है एहे और इंक्लूजिव और है इंक्लूजिव और क्यों है तो आक अल्ला जिरो इंक्लूजिव और की हुदा होता है कि दोने डा केस कि दोने कट्थे जिरो कर सा रहा है इस केस ए दोने कट्थे जिरो कर सा दिया है क्योंकि ए अलाग नम्बर ए अलाग न आप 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 कठ्थे जीरो नहीं काल सा दे ता उनु कहांगे आपां एक्स्क्लूजिव और उन ए सारा कंसेप्ट आपां एकठ्था करना हैगा जी उन आ इत्थे सीगे आपां जी और इसा मतलग की है एहे अपने कोल इन्क्लूजिव और जी इन्क्लूजिव और जी चलो पहला देखो जाता आ होगा आ नहीं हो एकची होगी एकची मतलों की जाता आ होगा समझे थे आना और जा आ होगा जा दोने होगे इन्क्लूजिव और जाता आ होगा एंड कल्ला आ होगा कल्ला ए होगा पाव की है ये नहीं होगा समझे थे आना रड़ी होगा कल्ला ए होगा ए नहीं होगा दुज्जा केस की होगा जान आ नहीं होगा पहला अधे दूसरा होगा और विच्च की होगा होगा जान एक ची होगा जान ता आ होगा जान आ होगा एक चीज ना मतलब की है गा जान ता आ होगा आ नहीं होगा एक चीज होगी दुना विच्चों जा आहा होगा आहा नहीं होगा आहा नहीं होगा एक ही होगा एक चीज़ होगा और इरे विच आहा चीज़ हो रही है कली पहले आड़ी ते इरे विच आहा चीज़ दुझे चाहा हो रही है और ए और बार की कहा रहा है मैं inclusive और मतलब बोथला केस आप पैशे लेना मतलब एक केसी विरे विच हैगा कि आवी होगा एंड आवी होगा देख खुश है कि गल समझागी होगी जी मैं समझाना चलना है मतलब कि इस और दे विच तिन केस ने पहला होगे दुझा ना होगे पहला ना होगे, दुझा होगे, दुझा होगे आपने एक वाद आपने एक वाद आपने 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 द्रइबर इन देखो, दुने होन आवडा केस हो गया देखो, दूजोढ आवडा केस हो गया, त टिछा आवडा केस हो गया, तँर ए तिन केस अलाग़ लिखां दी में बजाए, अपया ओवराल कैसागदे है «avier soon कला है» है है एनू कला है है H दो rap सेट आफ के और के सबसेट आफ एच उपा रहे है एक कितने केस रही भी चाओगे और दुज़ा केस की है एच नौट सबसेट आफ के एंड के नौट सबसेट आफ एच ता ओवराल सिर्फ दो केस बन लगे दो केस मतलब जहां ता आ होगा जहां आ होगा कॉंटरिक्सिमेटर की होंदा किनों प्रूव करना आप पाने स्टेट्मेंट देखो थे आनल स्टेट्मेंट विच आप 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 चीज़ प्रूव करनी है जह स्टेट्मेंट जह आप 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 चीज़ प्रूव करनी है गी यह ता आप आप जो फिर आपपा आच पर आप आप जो खरांगे कि ओवराल दूर केस ही ना इस तो उल्टा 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 की हुंदा जेड़े ओवराल केस ने ये रहागे हो कौन ये आपका जी मैं X greater than 2A X less than 2A X equal to 2A ये तिन्र केस मना ऐसे ओवराल जा नमपर दो तो बटे होणगे जा छोटे होणगे जा एक्कोल होणगे तिन्र केस मना ऐसे आपका ओवराल जी तिन्र केस मना ऐसे आपका ओवराल मालो आची पनू करनी हैं आपणे तो कॉंट्रिक्शन मैथर की होणगे एनो छाट के बाकी केस मालो और गल्त शोग कर दो बाकी केस की मना ऐसे आपका X less than equal to 2 ये मान के नो गल्त शोग कर दो ओवराल केस दो बटे ने चार सी गे जी ए तिन्र नो आपका एक चकठा कर लिया तो ओवराल केस दो बटे एक ची प्रूव कर लिया ये नो छाट के एक ची स्पोस कार लुआगे एक ची स्पोस कार के नो गल्त कर दो माँगे फिर बाकाई कॉंट्रिक्शन मैथर ये सही आज़़ चुरों भी इधर नो गल्त समझाई होगी प्राइभ खुँ आज़़ के ची सया माँगे समझाई है काम मों कर आँचे ठीम लग जूगा ज़िए । ने त ही आज़़ चण्डेया थी कि आज़़ी बट रूख कर रहे हैं suppose that लिहाज ही पिछे है आपना जिसे छड़ाज ही गा वो तो गेर कॉंटिन्यू कार लिए suppose that H not subset of K and K not subset of H ए सारा कुछ रड़ा पर टाइम लाया है और रे वास्त लाया है कि एहे की में suppose कार लिए आपना because आज ही प्रूव करनी है सारा कुछ आप रे वास्ते किता है रड़ा पिछे कंसर्प्ट समझे है गा एदा उल्टा जे आपना के नो connection कर दो मांगे ए नहीं हो सारा पिछे आप आप सेगे फिर यहां सरा रुगा तो आज ही स्पोज किती है पाने हून देखो जी since ना था कोई नहीं है गाट ना dei हून सबसेट दा a subset औस अब बी कदों कहांगा जो a दी element सारे b वें चुपए हो a दी element सारे b वें चूणगे कि कहांगै अप a subset अब b ए classroom एक example लही है आपा 123 ते b लाड़े आपा 2345 five की आपा ARRIAN बीच कह साग दे हैं की A subset of B यह A नूँ praw in mother B को हरों है जो A दे सारे element B बीच पाय होंगे सारे element है गिने नहीं kala two three आरे है बांता है है नहीं अरे बीच तर्यदु मित कहांगे covet subset subset नहीं दा meaning की है की A बीच कट टो कट इक element है जिड़े सेट विच नहीं हो दो इक वी healing सारे element सारे पक्का बीच नहीं हों न तुसी कहोंगे कि यह था एदे कुछ element तब बीचाही रहेने तक एदे सारे element पीच नहीं हो नहीं हो की है यह दा मतलब हैगा कि A दे अलिमेंट सारे बीच होण not subset of meaning की है कि A विच कटट इक जेहाँ element होवे जड़ा बीच ना आवे कटट इक होवे दो हों तिन हों चार्ज ने मर्जी हों जिमें उरे इक टटट इक element हैगा अपने कोल जेड़ा बी विच नहीं हैगा इस करके अपा कहांगे कि A subset of B नहीं हैगा since दित्ता होया अपन है एच इस नौट subset of K समझे होते है आना therefore there exists A belongs to H such that A doesn't belong to K subset ना हो नहीं है कि कट तो कट इरे विच इक अजेहा element होगा जिड़ा इरे विच ना होगे इरे विच इरे विच इरे विच इरे विच ना होगे ता अपा कहांगे A subset of A not subset of B है इरे विच इरे विच इरे विच अजेहा element कि ड़ा मनने आपा A मनन्म जिड़ा H विच परो K विच नहीं होगा also दित्ता होगे K not subset of B है therefore K not subset of H या iş therefore there exists B belongs to K इरे विच्छ को टोड़ी का जी है, element हो गएड़ा, इरे विच्छ ता आवे, पर इरे विच्छ ना आवे, such that, इड़ा B हैगा, ओहो, H विच्छ ना आवे, यह हो गएड़ा, इस तो बाद, ता की हो गया, इस तो इता गल कनफर्मा की, A, H विच्छ आ रहे है, ते B, K विच्छ आ रहे है, इता पता ही है, A आप H जी मनने है, जी, B आपा केज मनने, A केज नहीं आ रहे है, B, H जी नहीं आ रहे है, चलो दित्ता है, चलो, A ते A, H विच्छ आ रहे है, B केज जी मनने है पाने, जूनियां च्ए zelीमेट केड़े आँगे, जूनियां दे विच और लियमेट सब्सक्णा भिए सारे होगे, आते के आड़े भी सारे होगे मतल़ा होगी जे एह इऑच्च वी ज्वी ज़ी आड़्या तह जा जिनिच पक्का होगी। जे के विच वी आड़्या आःटाuen जिनिच颇 पक्का होगी। ए 대한 therefore common definite . Intersection तो प्रक्ले पकलेwww पर आपा यूने दिगा लगा रहे हैं जे ह दे अरिमेंट सारे यूने चपॉने ने ता ए भी पका किरे विचाओगा यूने दे विचाओगा जे के दे भी सारे यूने चपॉने ने ता बी भी पका किरे विचाओगा यूने चाओगा कि आपा कैसा रहता हूँ A B inverse पका union चाहूगा जी statement देख लिए अज़रा आपका given लिए आजी because H union K सीगा O subgroup of G सीगा जे subgroup आ रहा हूँ अज़रा कि हम दा property थर्ड definition ते जी definition की किती है अपने जे कोई दो element लवांगे अपना set दे विच हो ता A B inverse के लिए विच आओगा पका set दे विच ही आओगा जो देखो दे आना हूँ जी हूँ जे element union दे विच आ रहा है इदा मतलब की है जी मैं आप एक्जांपल लेड़ी है इदर पाल लेने जो जी मैं H लेड़े अपने 1,2,3, K लेड़े अपने 3,4,5 यह है अपने K suppose कर लेड़े जो H union K लेड़े अपने A आगा 1,2,3,4,5 यह आगा 1,2,3,4,5 उन्हें एरे बाद देखोना आपते हैं आ रहा है की लिए है जे कोई भी element union दे विच आ रहा है गा इसा मतलब की यह जे कोई element union दे विच आ रहा है गा जाता हो element H विच होगा देखो element union चा रहा है जाता H विच होगा जाता हो element K विच होगा जाता हो element H विच होगा जाता हो element H विच होगा मतलब जे कोई element union दे विचा रहा हैगा, जाहाता हु कल्ला k छपया होगा, जाहाँ और theINK곤ềm है हाही element होंगी लिविचा हुगा मतलब therefore a, b, inverse, जाहाता h विचा होगा, जाहा, k विचा होगा, जाह, दोहां विचा होगा, दोहां विचाओगा मतलब की हो गया एहे औरा एहे इंक्लूजिव औरा इंक्लूजिव औरा विकॉज बोथ अला केस विदे विचाओगा है यह गलतियां रखनी चलो जारे विचाओगा जारे विचाओगा जारे विचाओगा जारे विचाओगा जारे विचाओगा जेड़ा A हागा। ओन ता हaley मनिंग आपने। ज आ ज थे। ज एज भी च dł Bah आज देख़े लिएतु आ अ की एंवर्स पक्कह आज भीच देख़े ज़ा होगा। क्यों हो क्योंगी है श ज संग्रूपः उपया। आज खुद आप गुरुप योगा। ओचे इनिवर्स एक्षिट करदा हो दा जी यह ऐलिमेंट हवी चार है यह ऐलिमेंट हवी चार है बाई क्लोजर प्रॉपर्टी इन अदि मल्टली प्लिकेश्ट जेड़ी है या ओधी किरेवी चाहोगी एच चाहोगी एक लाइए अपने closer, closer property क्यों satisfy करेगी because subgroup है जी subgroup हो दा आप group हो दा जी तो एक अठा कर ले अपने अगे राप कर ले ने a बन गया e this implies e b inverse h अगया एक तो की आगया b inverse h अगया यह लिख लो e की मनने अपने e identity element e is identity ता b inverse h विच आगया j कोई element h विच आगया ओधा inverse पका h विच आगया because h की हैगा subgroup of g यह एक खुद आप group होगा यह खुद आप group होगा ता ओधा inverse विच विच आगया element by inverse property a आगया b h चलो b h प्रूव करता है आपने हुद देख्यों आगे मनने आप पने नम्बरे टू देखो गो आगया नम्बरे टू देख्यों पच पैस्व बनने है की b एक अज़े है elemented cage नहीं आरहे है केज आरहे है गा precious नहीं आरहे है इतना पैस्व प्रूव करका इस नॉट पॉसिबल होगे नॉट पॉसिबल क्यों as b h विच नहीं आरहे है इस करके possible केज दुझा ले रहे हैं आपा इस तो बाजी के सेकेंड जे मालो a b इंवर्स के विच आजावे के विच आजे तो गौन देख्यो नम्बरी टू चेक कर ले नम्बरी टू दे विच आपाए नम्बरी टू दे विच बीनू आपाने केज ले आजे एफ जेरी विच आजे तो इना दी मल्टिप्लिकेशन जेरी है कि या ओवी पका के चाओगी बिकास के की आजे सब गृप आफ जी है सब गृप आफ जी है खुद आफ गृप होगा तो ग्लोजर प्रॉपर्टी सेटिस्फाई होगी एथ हो आगया एए ए था पहला माच चुके हैं आपा तो एए इंटू ए आगया एए केज आगया नम्बरिंगे बान देखो जी नम्बरिंगे बान रड़ी आप लिगी जी औरे विच की सीगा कि एए एक अजे हैलिमेंट लेया सी एच विच की सच देड़ ओहो केज ना होने पजा केज प्रू कारतार पने यह नौट पासिबल होंगया एज ए डजन अगा नौस्ट के चो हूँ देखो देआ अनल आपा किता की गोशा जी फिर देखांगी आंसर की है आपने आप्तने सपोज किता सी एच नॉट सबसट ओफ के या एञ एनड के नॉट सबसट ओफ एच आएよ te मन्या जी एपपने सपोज किता सी इनुप पहुँच लीए पहुंच लीए आपाने solve कर दे कर दे कर दे A B inverse आपा H intersection H union केज ले आंदा सी step देख लिए हो इते A ले आंदा सी आहा मानने के A ले आंदा सी इहे ले आके आप पढ़ने इक A शो करता की B H विच चल यह गल्थ हो इस तो कि अपा दो केस में आइसा हो ली इस पोस किता है जाए इस पोस किता था दो केस बढ़ने अपने जाए इरे विच होगा जाए इरे विच होगा A प्रूव काता गल्थ है लास्ट आपा गल्थ प्रूव काता नौट पॉसिबल काता कि यह गल्थ है A मन के अपने होनी किता है यह मान कि आपने हावी गल्ट शो का तो N。 मतलब की गल्बनी, इत्वों आ के अपड़ों दो केस अपने ही हो डाले सी, दुने ही केस गल्ट हो गए, एदा था हुनी सारा कि जीड़ा अपड़ रजल्ट मिला एख सारी गल्ट हो गया था, एत्थों आपच छले सेगे एत्थों दोगेस बने सीअ है अपसे दोगेस इपने सीपने इस दोगेस facto करते है जद्धिये स criminal गलत गहरा लुए कि दा अनसरी गलत अक माइय हो ग gameplay के सारा ना array विछ ग 76 गण होगा तो हुन प्रूव करता अपने नहीं यहे बिच आसावादा एभी गलत हो गया आभी गलत हो गया एदा किमें हो गया की एक element union दे विच आ रहे है जहां आता हूं, एक सेट विच होगा, जहां तुझे सेट विच होगा यह तो पका होगी पर दुने जाप पर गल्त करती है मतलब जिस दुने जाप पर गल्त करती है तो हो नहीं साथ समझे होते हैं आना कि मैं कह रहे हैं Union दे विच जे पिछे एक्जामपल है इसी अपना 1, 2, 3, 4, 5 H की लियासी अपने 1, 2, 3 ते K लियासी अपने 3, 4, 5 समझे होते हैं आना कि मैं है Union दे विच जे कोई element लोगे पका हो H विच होगा जां के विच होगा किसे एक्सता पका होगा जे element Union दे विच आ रहे है आहा माने क्या भी गल्त करता है ते आहा माने क्या भी गल्त करता है इदना कद नहीं हो सर्हां कि element union दे विच होगे ते किसे एंक क्रिता पक्का उना चाहिए नहीं मत्रों की बढ़ेगे वण गया यह अपना गल्त क्यों आ और है गल्त तहां आ आ रहे हैं किसे एंक ता पक्काओगे जे दुने घ्रभावी हो गया कि element union विच था आरही है ना O element H विच अचा ना O element K विच आरहा मतलबब बन गया तो यह दा मतलबब बन गया यह था हो ऑग ..., हो क्यों था गल्थ मननिन कर के ही जे गल्थ मननिन कर केल्थ आंसर आरहे है अपपत हो गया कि अपा जो मन्ने हो गल्थ हो गया, यह तो बाद आपा लिखांगे, यह ते लिखांगे, therefore, our supposition is wrong, कि जो आपा suppose किता हो गल्थ हो गल्थ हो, गल्थ क्यों हो, गल्थ मनन करके आँसर गल्थ आगे, इतना हुई इसार कदे, जे गल्ट मनन करके अपने आंसर गल्ट आगे तो सब पर इश्रों कि फिर एक गल्ट आए पिछे की रहा गया ए नहीं हो साथ ओग्राल केस के निम्णा ऐसी अपने दो किड़े किड़े आहाँ H सबसेट अफ के और K सबसेट अफ एच जा आदो केस यह हो रहा आ केस मनने आए होने साथ गल्ट करता अपने तब इच्छे केड़ा केस रहा गया आवला केस फिर ए आवला केस पक्ता होगा देरफोर ए पार्ट समझना वाला सी काफी जी एच सबसेट अफ के और के सबसेट वेच यह देख लिग अथा आनड यह अपपा प्रूव करना सी चलो नेक्स्ट पार्ट देख लिग छोटा जा ओ शुक है यह नेक्स्ट पार्ट का यह अपणे एधे विच इफ पार्ट में प्रूव करना है इफ पार्ट तो इस ओक ही है जिए जिए की हैगा वी आर गिवन देड आपन गिवन हैगा एच कॉमा के इस अग्रूप आफ जीन जित्ते हो जी एड एड एच सबसेट आफ के और के सबसेट आफ एच यहीं गिवन ते वी आर तो प्रूव देट आपाप प्रूव करना कि एच यूनिन के इस सब ग्रूप आफ जी हो तो आग इवन आपन सिंस ह सबसेट आफ के जान के सबसेट आफ एच जित्ता है अपन इफ जे एच सबसेट आफ के होगे इस याद माला साथ दियू दिस इंपलाइज फिर यूनियन दांसर की या होगा एक्जामपल देखें संब्सक्राइब आपा एच दे ऐलिमेंट सारे के विच ने ये यूनियन करांगे था की बनोंगे एक्जामपल देखेंगे एपा ह लेड़े हैं वांट त थरी ते के लेड़े हैं आपणे वांट त्री फोर ह दे ऐलिमेंट सारे के विच आखें यूनियन करांगे आपा वांट थोर था पहलें आट आरिमेंट पाते एचले मेंट सारे आ रहे हैं, तार के के बन गया है, तो एकला के देख खुला देख, के की गिवन अपण, विच इस, सब ग्रूप, ओफ, जी, एजी दा सब ग्रूप, के, जी, दा सब ग्रूप, दोने सेट ब्राबर होगे, देख, पर यूनिन की बाद जूगा, सब ग्रूप ऑफ, जी बाद जूगा, दोने सेट ब्राबर शो करते हैं, जी, एह सब ग्रूप देख, का सब ग्रूप होगा, दोने ब्राबर ने, ए पार्ट ग्रूप होगा, पर जे इफ आ ना होवे, आ होवे, मतलब के सबसेट आफ होवे, जे के सबसेट आफ होवे, जे के सबसेट आफ होवे, जे के सबसेट आफ होवे, तो हुन देख लोगे यूनिन की बनेगा, उन के जाइड में सारे हच भी चार ने, तो यूनिन करांगे आपका, तो ए ए एच बने इस झालिप आफ जी जाएता आ होगा जाहन होगा इसके एक चीज छूरुज करता इसके चीज वेड़िव रखर देरफोर ओर आफ therefore H union K overall A subgroup of G हो गए है जो लो ठीक है जो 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 कुछ बेसिक नसेप्ट है जो में और बार बार दस्या गया है गा जो बेसिक नसेप्ट ने उकिदे साइट दे प्रॉपर हो दा लिए तुनों बाच भी जाद रहे हैं जो ठीक है कोई प्रॉडम ह हो इतना तुसे हैं पुछ लिए हो जी जब कमेंटर दार लेकरो नीचे वीडियो दे जाए वाटसेप दे पुछ लोजिए अपने ग्रॉप बढ़े हैं तेंक यू